सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को ज़रूर प्रैस करें जिसे लेटेस्ट एजूकेशनल वीडियो का नोटिफकेशन आपको मिलता रहे इस वीडियो में आपको Real Interest Rate और Nominal Interest Rate का Basic Concept एग्जैمपल के साथ Easy Way में समझाँगा और साथ में इनके जो Formula's हैं वह भी समझाँगा तो सबसे पहले हम समयते हैं कि Nominal Interest Rate किया होता है Nominal Interest Rate वह Interest Rate होता है जो हमें जाहिर करवाया जारहा हुता है और इसके अंदर से इंफलेशन वगारा जो है माइनस नहीं की गी होती है इसके अंदर उनकी परसंटेज इंकलियूड होती है जैसे फॉर एक्जेंपल आप बैंक के पास गए आपके पास है एकलाकर पर और बैंक को बोला के मुझे एकलाकर पर के ओपर रिटर्न चाहिए तो बैंक ने बोला आपको 10% हम रिटर्न दे देंगे तो यह जो रिटर्न आपको मतलब अजाफी में बैंक दे रहा है एकलाकर पर के ओपर 10% इंटरस्ट या रिटर्न बोल सकते है तो यह क्या nominal interest rate है क्योंकि इसकी अंदर inflation include नहीं है tax वगारा include नहीं है इसको हम nominal बोलेंगे और nominal का formula यह देखें यह तो हमें पता चल गया ना यह nominal है जो मैं कहां में दे रहा है तो sometime examples यहां problem में हमें nominal नहीं दिया होगा हमें real rate और inflation दिया होगी हमने उन दोनों को add करना है तो हमारा जो answer होगा वो nominal interest rate होगा यह देखें नीचे लिखा हुआ है approximate nominal निकालने का यह formula है nominal rate is equal to real rate plus inflation और इसी तरह अगर वो हमें exact nominal rate निकालो यह फिशर के point of view से यह उसके formula को यूज करके निकालो तो अपने यह वाला formula use करने है 1 plus capital R is equal to 1 plus small R 1 plus age age जो है inflation को show करवा रहा है and small R जो है real rate को show करवा है और जो capital R है वो nominal rate को show करवा रहा है अभी real rate क्या होता है real rate जो असल में हमने earn की है वो वाला real interest rate वो interest होता है जो असल में हमें मिले है सारे inflation वगारा इसमें से minus करके जो हमारा answer आता है nominal में से जब हम inflation को minus कर देती है जो हमारा answer होता है वो हमारा क्या होता है real interest rate like for example आपको bank ने 10% interest दिया है 10% interest दिया है और 5% की inflation हो गी है तो जब 10% में से 5% आप nominal क्या था 10% 5% minus करेंगे तो आपका answer हैगा 5% यह जो 5% है यह real interest rate है यह देखें approximate real rate निकालने का फार्मूला यह है real rate is equal to nominal rate minus inflation अगर वो के exact यह फिशर के point of view से निकालें तो फिर आपने यह वाला फार्मूला यूज करना है उसी तरह का है और इसमें जो R है capital R वो nominal rate है H inflation और small r जो है real rate है आगे एक example है इसको समझते है उसी तरह की example है कि राम जो है बैंक में एक लाख फ्रप्या deposit करवा रहा है और 10% interest दे रहा है bank उसके उपर यह जो 10% है निए nominal हो गया क्योंकि bank दे रहा है इसके अंदर अभी कोई चीज माइनस नहीं की गई इस interest दे और 5% क्या inflation और यह वो कह रहे है हमें real rate निकाल गए बताएं तो nominal rate में से हमने real को minus किया 5% आगे simple approximate real rate इस तरह निकलता है और अगर वो के exact यह official के point आप यू से निकाल लें तो हमने यह formula लगाया small r जो है न वो real rate है तो real rate हमने find करना है वो इस साइट पर रहेगा और उसके साथ जो bracket multiply हो रही है 1 plus h multiply हो रही है दूसरी साइट पर जाके divide होगी है यह देखें divide की है और इसी तरह आप इनके अंदर value put करें आपका answer आएगा 0.0476 अभी percentage में convert करने के लिए 100 के साथ multiply करेंगे 4.761% आपका answer आजाएगा I hope आपको इन दोनों का concept clear हो चुका होगा वीडियो ची लगी हो तो subscribe और like करना मत बुलिएगा अपना बहुत क्याल रखिएगा दौाओं में याद रखिएगा Good Bye